क्यारी साथियों एक बार फिट से आप सभी का एक बहुत ही special class में स्वागत है आज हम पढ़ने वाले fraction यानि भिन्न के पांच सबसे महत्वपुर्ण और खतरनाक ट्रिक जिसके सीखे बिना आपको किसी भी परिक्षा में 100% सफलता नहीं मिल पाएगी क्योंकि जब आप math बनाने जाएंगे जब आप किसी exam को देने जाएंगे किसी परिक्षा को attend करने जाएंगे और जब आपके सामने math का area जब आएगा तो ये पांच fraction के जो topic है या सीधे सीधे का ये trick है इसकी जानकारी होनी बहुत ज़्यादा आनिवारी है और जल्दी से आप सभी लोग हमारे साथ लाईवा जाएए जल्दी से जुड़ जाएए आज के session को join कर लीजे क्योंकि बस कुछी चनों में इस पांच trick को हम आपके screen के उपर रखने वाले हैं एक करके और पूरी जानकारी पूरा concept देने वाले हैं और trick से बताने वाले हैं और आपको ये पता चलेगा आज के session में कि हाँ sir ये topic कितना important था आपके लिए सीखना कितना जरूरी था जल्दी से सभी लोग इस video को कर दीजे शेयर आपके जितने भी friend हैं आपके जितने भी दोस्त है सबको बुला लीजे ताकि आज का session एकदम बिल्कुल एक बहतर तरीके से हम शुरू कर सके और एक बार सब लोग कर दीजे कि जी sir बिल्कुल पहुँच चुके हैं आगाज कर दीजे आज के session का और fraction की 5 खतरनाक trick जो सबसे ज़्यादा important है किसी भी exam में अगर ये 5 trick आपको नहीं आएगा तो आपको math बहुत देज से बनेगा या बहुत लंबे method से आपको बनाना पड़ेगा तो ये आपके लिए बहुत जादा important है यहां से direct भी question पूछा जा सकता है नहीं तो math के अंदर जो आपका calculation है math के अंदर जो simplification है और math क अंदर जो tricks है वो आपके लिए बहुत मददगार सावित होगा आज के class को सीखने के बाद तब लोग तयार हैं एक बार सब लोग आगाज कर दीजिए सब लोग कह दीजिए सर शुरू करिए जल्दी से अब इंतजार नहीं हो रहा है और सबसे important बात कि भाई आज के session में हम पांच महत्वपुर्ण trick के उपर चर्चा करने वाले हैं रेडी हैं बिल्कुल हम आप लोगों से निवेदन करेंगे कि ये पांच का पांचो trick देख कर जाईएगा क्योंकि आखरी का दो trick जो है वो सबसे ज़्यादा important होता है calculation का प्रक्षन का simplification का जो भी कह लीजिए जो आपकी मर्जी तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं यहां हम heading बनाएंगे trick number one बिल्कुल आज आपको एकदम बहतर से बहतर ठीक है trick number one जो हम आपको बताने वाले हैं ठीक है ये इतना important है कि इसके सीखे बिना आप trick number 2 नहीं बना पाईएगा मतब जिस student को trick number one कल knowledge नहीं रहेगा वो trick number 2 नहीं clear कर सकता है और trick number one में क्या है कि आपको math में भी काम देगा साती सात इस type के question direct exam में पूछे जाते हैं कहिएगा सर है क्या कुछ जरा बताईएगा तो question देखिए आप से पूछा जाता है बड़ा एबम बड़ा एबम छोटा भी ये बहुत चर्चित टॉपिक है और यहां से कई बार जियां यहां से कई बार exam में पूछे गए प्रश्न हैं जैसे मान लीजे कि एक सवाल अगर हम आपके screen के उपर रखें सवाल है कि सर दो बटे तीन तीन बटे पांच और चार बटे साथ में जी सबसे बड़ा कौन सा है एक बहुत बहतरीन सवाल आपके screen पर हमने रखा है उमीद है कि आज का session करने के बाद आपके अंदर एक नई उर्जा का संचार हमारे थ्रू जाएगा और उसके बाद कहेंगे जी सर मजा आगया आज के session को करने के बाद चलिए आप सबी लोग उत्तर भी दे सकते हैं और न करिए और सीखिए यह सबके लिए compulsory है क्योंकि यह topic सबसे ज़्यादा simplification का calculation कहिए या fraction कहिए सबसे ज़्यादा trending topic है कि इन तीनों में सबसे और लेबल बढ़ाएंगे इन तीनों में सबसे बढ़ा क्या है या कौन है तो देखिए हमने यहाँ पर रख दिया दो बटे तीन तीन बटे पांच चार बटे साथ देखो अगर एक basic तरीका बता है तो एक तरीका होता है कि भाग देकर देख लिजिए जिसका मान point में ज़्यादा आएगा वो बढ़ा होगा लेकिन उसको करते करते लग जाएगा आपको काफी समय तो हम आपको एक रामबान ट्रिक देने यह अरतीन तीया नौ यहाँ यह दस इसकी वैल्यू और यह नौ इसकी वैल्यू आप हमें बताएगे बढ़ा कौन कहेंगे सर दस बढ़ा है नौ छोटा है हमें बढ़ा भीन चाहिए ना अभी पहले हमने बढ़ा का हेडिंग बनाया है तो यह छोटा वाला कट गया यह नि आपके इसाब से यह 14 भी कोई काम का नहीं रहा आपके इसाब से यह हमारे इसाब से इस प्रश्न का उत्तर हो गया दो बटे ती एक बार बताएगा सीखे यह नहीं यकीन करिए आज का सेशन आज की क्लास एक यादगार क्लासम बना देंगे पांच टॉपिक के अंदर आप आपको इतना कुछ सिखा देंगे ना कि आप जब मैत बनाने बैठियेगा ना तो बहुत सारी बहुत सारी चीजे जो है वो आपको सिखी सिखाई हुई मिलेगी वो भी ट्रिक से आई बात समझ में सब लोग कह दीजे जी सर बिलकुल यह थोड़ा बहुत पहले जानते थे आज किलियर हो गया तब लोग कह दीजे जी रात में नौ बजे का सेशन रेगुलर चलता है कभी कभी जैसे अगर लेट हो गया तो खेर कोई बात नहीं यह सब लोग कह दीजे सर सीख चुके हैं एक और सवाल हम आपके स्क्रिन के उपर रखना चाहेंगे हम चाहेंगे कि इ इसे ही हमां स्क्रिन पर रखे तुरंत बता दीजिए अभी आपको बड़ा भी नहीं बताना है दो बटे पांच तीन पांच बटे साथ साथ बटे ग्यारा जल्दी बताए सबसे बड़ा कौन ठीक है कौन बनेगा भाही इसका बिजेता जल्दी उत्तर करिए एकदम गती ल पांच ट्रिक बताएंगे आज आपको सिंप्लिफिकेशन का या फ्रेक्शन का ही कह लिजे भिन्न का ये सबसे ट्रेंडिंग अभी ट्रिक है और वो भी एकदम सांदार तरीके से तब लोग उत्तर पर ध्यान दीजिए बहुत सारे स्टूडेंट कह रहें सर साथ बटे बा करना क्या है ये डाइरेक्ट इग्जाम में पूस्ता है इस टाइप का कुशन प्रिवियस यह उठाकर देख लिजे रेलवे हो एसस्टी हो डिफेंस हो या बैंकिंग हो कोई भी एक्जाम को उठाकर चेक कर लिजे प्रिवियस यह आपको आपके सवाल का जबाब मिल जाए क्योंकि पचीज बड़ा हो गया ग्यारा पचे पचपन ग्यारा पचे पचपन और साथ सते उन्चास वाले को काटेंगे आपके प्रश्न का उत्तर आया पांच बटे साथ यह सबसे बड़ा है आई बात समझ में वीडियो शेयर करते रहिएगा सब लोग लाइक का बटन द मंगा सकते और यह मैथ की बुक यह भी फ्लिप कार्ट के उपर एवेलेबल है दोनों बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यह ट्रिकी मैथ ब्रहमास्तर यह भी हमने खुछ से लिखा है और यह भी हमने खुछ से लिखा है दोनों बुक का लिंक वीडियो के डि और सात बटे नौ बताओ भई इसमें से सबसे बड़ा कॉन? जल्दी बताओ अबी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है आज के क्लास में। तैके हैं? जी अभी तो बहुत कुछ सीखना है बाकी। प्राइज आपको रिस्टीन की बुक मोटी है ना बहुत मोटी बुक है बिट 390 400 के आसपास चला जाएगा math की book थोड़ी पतली है tricky math है ना इसलिए 200 के आसपास जाएगा दोनों book का link मैंने description में डाल दिया है flip card का link आप चेक कर सकते हो खुद से भी ठीक है okay my dear student करे जल्दी से उत्तर कौन सबसे बड़ा होगा जाए कौन सबसे okay okay कुछ बच्चे सर 5 बटे 6 कह रहे कुछ बच्चे 7 बटे 9 करे थोड़ा trickly बनाएए देखिए कैसे करना है 4 दुनी 8 लिखने की जुरूत नहीं है चीजों को छोटा करिए 4 दुनी 8 तीन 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 नो बताए कौन बड़ा obviously सर 9 बड़ा 4 दुनी 8 और 3 तीन तीन नो तो 8 बड़े को काट ये इसको लिखना नहीं है वो तो बच्चों का काम है भाई 6 तीया 18 6 तीया 18 और 4 पच्चे 20 कौन सा बड़ा 20 बड़ा 6 तीया 18 और 4 पच्चे 20 तो 18 बड़े को काट दीजे क्योंकि 18 इसकी value होगी 20 उसकी value देखिए 9 पचे 45 9 पचे 45 और 7 छक देखो एगदम ध्यान से यहाँ पर 9 पचे 45 इसका value होगा और 6 सती 42 इसका और बेसली सर 42 शोटा हो गया यानि आपके प्रश्न का उत्तर हो गया 5 बटे 6 सिखे या नहीं सिखे जल्दी बताईएगा ताकि अगला question आपके screen के उपर रखे ओके अब ऐसा question exam में आएगा तो छूटेगा नहीं छूटेगा point में आए तो point को सही कर लीजिएगा ठीक है चलो अब इसी में type 1 में ही बड़ा तो हमने सीख लिया अब हमें बताईएगा एक question हम आपके screen के उपर रखते है जल्दी से बताईए कि भाई इस में से सबसे छोटा कौन है तीन बटे पांच दो बटे साथ एक बटे तीन चार बटे पांच में सबसे छोटा सबसे छोटा कौन सा होगा भाई पताओ जरा कौन होगा इस प्रशन का उत्तर चारो में से कौन सबसे छोटा है जल्दी एकदम गती में उत्तर करिए आप सभी लोग सबसे छोटा कौन बताईएगा बहुत बढ़िया जी ये नितिस सभी competitive exam के लिए हमारी book लिखी जाती है कोई भी exam में आप bad job ठीक है math reasoning में बस question पूछना चाहिए चलो बहुत सारे student उत्तर दे रहे हैं जी इस बार छोटा ढूंडना है बस इतना याद रखना जब छोटा ढूंडना है तो बड़ा वाला को काटेंगे बड़ा ढूंडना है तो छोटा वाला को काटेंगे बस इतना करके हम प्रशनों को deal कर पाएंगे देखो सत्तिया एकीस इसकी value और तीन पांच दूनी दास इसकी value हमें छोटा चाहिए ना सर दास छोटा है एकीस बड़ा है तो हम एकीस वाले को काटेंगे ना क्योंकि भई तीन दूनी छोटा चाहिए बड़ा काटेंगे अब इसमें इसमें पांच दूनी दास इसकी value सच्चक अठाइस इसकी value ये बड़ा हो गया ना आपके प्रशन में सबसे छोटा जो मिला वो दो बटे साथ मिला का दीजे सर एकदम सीख गए एकदम गणित हो रहा है मक्षन नहीं और किसी भी एकजाम में आप अच्छे से बैठ सकते हैं यहां तक clear है सबको आगे बढ़े हम लोग जी बिलकुल आगे बढ़े अब लोग कह दीजे सर आगे बढ़ा जाए बिलकुल आगे बढ़ेंगे चलो एक और कोशन लास्ट कोशन उसके बाद हम टाइट टो में आ जाएंगे I mean trick नमबर दूसरा तीन बटे पाँच चार बटे नौफ पाँच बटे एग्यारा और दो बटे चार छे बटे तेरा आईए थोड़ा सा हमने लेबल बढ़ाया है और इसमें भी क्या चाहिए भाई सबसे छोटा ही find out करके देना है कि कौन सा ratio कौन सा भिन सबसे छोटा होगा चार ओप्शन आपके screen के उपर है बताना है कि सबसे छोटा कौन सा जल्दी जी अंजू प्रधान बहुत अच्छा लगा आपकी बात को सुनकर बिल्कुल इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहे और आप लोग अगर math और reasoning को zero से पढ़ना चाहते हैं तो एक बार हमारे application के उपर जरूर पधार ये application का लिंक वीडियो के description में है नाम है हमारे application का dream classes official जी प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आपको प्ले स्टोर में सर्च करिएगा dream classes official और वहाँ पर आपको बहुत सारी math reasoning recorded batch live batch बहुत सारी नई नई batches बहुत सारी पुराने batches जो as a recorded जैसे संघर्स batch हो गया वह as a recorded संकल्प batch आप जोईन कर सकते हैं तीन चार महिनों में पूरी तैयारी batches हैं हमारे पास application के उपर आकर आनंद उठाए बहुत ही normal सी piece जितना आप offline में एक साल में देंगे ना एक महिने में देंगे उतना में हम एक साल पढ़ाते हैं मतब 400-500 का एक batch रहेगा पूरे एक साल का आपको जो batch की प्राइज दिखेगी वह हर एक साल की प्राइज होगी ना कि हर महिने की प्राइज देखो इस बार इन चारों में छोटा डूनना है पाचों में चारों में तेरा चक बामन और नौ चक चववन तो चववन को काटो भाई इस प्रश्न का उत्तर हो गया चार बटे नो कहिए सर जी सीखे या नहीं सीखे यस या नो में जबाब दीजिए कहेंगे सर बिलकुल सीखे तो largest fraction हम सीख चुके हैं smallest fraction हम लोग सीख चुके हैं अब हम जो trick number 2 आपके लिए लेकर आये हैं heading बनाईए सब लोग जल्दी पहला trick complete हो गया heading बनाईए कि सर जी trick number 2 trick number 2 क्योंकि पांच trick fraction के उपर लेकर आये हैं हम आपके लिए और सारा एकदब मौखिक ही सिखाएंगे कोई PPT की आवसकता नहीं है इतना ना अंदर भंडार है ट्रिक का कि कहीं कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है भाई ट्रिक नमबर दो आप हेडिंग मनाएए आरोही कहिए सरी तो हलका है पहले एक बार देख तो लो कि हम पढ़ा क्या रहे है आरोही एबम अब रोही इसको इंगलिस में बच्चे कहते हैं एसेंडिंग और डिसेंडिंग ठीक है पिछला जो हमने पढ़ा वो पढ़ा हमने लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट फ्रेक्शन बड़ा भिन और छोटा भिन इसको पढ़ेंगे भाई एसेंडिंग और डिसेंडिंग आरोही एबम अब रोही पहले एक बार कॉंसेट देख लो आखे फटी की फटी रहा जाएगी कहोगे सर इतना सांदार ट्रिक आज तक नहीं पढ़ा हमने बहुत कुछ सीख रहे हैं आपसे देखे एसेंडिंग और डिसेंडिंग में कैसे कॉस्चन रहता है मान लीजिए कि پहले हम लोग एक टोपिग बनाते है आरोही इसको एंगलिस में कहेंगे एसेंडिंग आरोही का मतलब होता है चड़ते क्रम में चड़ते करम में कहिए या बढ़ते करम में कहिए कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है लेकिन कैसकते हैं तो आरोही का मतब हो गया चड़ते करम जैसे मान लीजिए कि हमने एक सवाल लिखा है 2 बटे 3 3 बटे 5 और 5 बटे 6 को आरोही ठीक है एक स्काइब एक स्काइब लिखे सवाल बहुत बढ़िया है सवाल हमने क्या लिखा है हमने सवाल लिखा है दो बटे तीन तीन बटे पाँच और एक बटे तीन को आरोहिकरम में से इसका एक उपाई ये है कि सबका मान पॉइंट में ले आईए और पहले छोटा फिर बढ़ा फिर बढ़ा फिर बढ़ा आरोहिकरम मतलब बढ़ते करम ये चड़ते करम यानि पहले सबसे छोटा कोजिंग फिर उससे बढ़ा फिर उससे बढ़ा फिर उससे बढ़ा तो यहाँ पर ये प्रोसेस है दो बटे तीन, तीन बटे पाँच और एक बटे तीन को आरूही करम में सजाए, चड़ते करम में सजाए, बढ़ते करम में सजाए, तो हम एक बहुती शांदार रामबान ट्रिक आपको देंगे, यह जो नीचे वाला आपको दिख रहे है, तीन पाँच तीन, इसका निकाल ल जैसे भिनका जोड घटाओ करते हैं आम लोग, सुनो हमारी बाद, एकदम प्रवचन की तरह सुनिये, सांती दिमाग से सुनिये, सफलता आपके कदम चुमेगी, ये वादा है मेरा, तो हमें करना क्या है माईडियर स्टूडेंट, कि पहले तो 3-5, 3 का LCM होगा 15, नीचे हमने 15 लिख दिया, फिर आपको इस से इस में भाग देना है, तो 3 से 15 में भाग देना है, आएगा 5, और जो भाग पल आया है, उसको उपर में गुना कर देना है, पांच तो बार में, अब देखो एक छोटी सी बात, एक छोटी सी जान करी, ये 10 डिनोट करेगा इसको, क्योंकि इस से निकला है, 9 इसको, और ये 5 इसको, आपको कौन सा क्रम चाहिए, कहेंगे सर, आरो ही क्रम, आरो ही क्रम को हिंदी में कहते हैं, बढ़ते क्रम, तो बढ़ते क्रम के लिए सबसे छोटा डू लिए, यहां तो नहीं समझ में आ रहाता, लेकिन आपको 10, 9, 5 में सबसे छो ला रहेगा, वो संख्या बड़ा, यह बात याद रखेगा, फिर सबसे बड़ा 10 अर 10 की वैल्यू दो बटे थी, यानि यह जो हमारा क्रम है, यह हमारा कौन सा क्रम है, आरो ही क्रम, बात समझे, यह एक बहुत ही सांदार टॉपिक है, और ऐसे प्रश्न, SSE में भी कई बार सब लोग बताईए कि कैसा लगा यह ट्रिक, क्या यह ट्रिक सांदार ट्रिक आपको है, यस यनो में जबाब दीजे सब लोग, सब लोग जबाब दीजे सर क्या यह एक सांदार ट्रिक है, मज़ा आ रहा है, अगर आ रहा है, तो इसी बात पे एक बार वीडियो को शेयर कर ताकि जितने भी आपके दोस्ते वो हमारे साथ जुड़ जाए जल्दी बस इस नाम पर कि हम एक एक इंट्रस्टिंग चैप्टर एक इंट्रस्टिंग टॉपिक आपके लिए लेकर है अगर आपको लगता है कि सर ने आपके लिए कुछ अच्छा आज किया है तो आपका काम ह जल्दी ताकि इससे भी अच्छा आपके दूसरा एक ट्रिक है पांच ट्रिक का सेशन है यह आज हमारा बात समझ में आया कहेंगे लगतो राय सर बहुत बढ़िया सिखा रहे है चलो अगर इसी बात पर एक सवाला और दागते हैं आपके स्क्रीन के उपर रखते हैं बटे 35 का को आरोही क्रम में सजाईए जल्दी टाइम इज मनी बिल्कुल समय वरबाद नहीं करेंगे उत्तर देने की कोशिश करेंगे ठीक है जी और कोशिश करिए कोशिश करिए क्योंकि बच्चन सहाब ने कहा है कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और बिना कुछ किये जैजैकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती जल्दी उत्तर दीजिए क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर आपको आरोही क्रम में सजाना है जी एक और बेतरीन सॉल्यूशन हम करते हैं उमीद है कि कुछ बच्चे दे रहे हो नीचे वाले का ले लिजे लसीम 5, 7 और 35 का लसीम होगा वही 35 क्योंकि 35 में 5 से भी भाग लगे हैं 7 से भी 5, 7, 35 सरजी 7 बार में कटेगा तो 7 को उपर गुना करिये हो जाएगा 7 या 21 7, 35 5 बार में कटेगा तो 5 को उपर गुना करिये 5 शक्री 35 एकम 35 एक बार में कटेगा तो 1 बार में कटेगा तो सत्रा एकम सत्रा एकदम सिंपल है सर्ये 21 इसकी value 20 इसकी value और 17 इसकी value आपको सजाना है आरोही क्रम में ठीक है कौन सा क्रम आरोही मत्तब होता है बढ़ते क्रम यानि सबसे छोटा कौन है 17 17 की value 17 बटे 35 तोपी इधर खोलिएगा ठीक है क्यूंकि जिधर खोलिएगा वो ब करिएगा तो सबसे बड़ा 21 33 बटे अच्छा इसी में एक और चीड ज्यादा मेहनत नहीं लगेगा अगर हम जवड़दस्ती बोलते इसी कोश्चन में कि हमको भाई अब रोही क्रम में सजा दो अब रोही क्रम को हिंदी में कहते हैं घटते क्रम देखिए ज्यादा समय वे देखिए आरोही क्रम के साथ साथ अगर अब रोही क्रम का भी डिमांड रहता तो हम क्या करते कि अब रोही मतलब होता है घटते क्रम यानि सबसे पहले बड़ा को ढूंते सबसे बड़ा 21 है और 21 की वेल्यू तीन बटे पाँच और कैप इदर खोलते क्योंकि जो बड़ा रहता है कैप उदर खुलता है 21 के बाद छोटा 20 है जिसकी वैल्यू 4 बटे साथ फिर इधर ही कैप खोलते क्योंकि उससे बढ़ा यह होगा सबसे छोटा 17 और 17 की वैल्यू 17 बटे परी देखिए आरोही और अब रोही क्या एक दूसरे का विपरीत है कहेंगे हाजी सर लगतो बिल्कुल तो यह हो गया एसंडिंग एंड डिसंडिंग का इंगे हो गया आ रोही एबं अब रोही ठीक है आई बात समझ में सबको आया समझ में दो ट्रिक खतम हो गया हेडिंग बना ये ट्रिक नमबर तीसरा देखिए हम चाहते तो इस पर पांच मिना टाइम पास कर सकते थे लेकिन हमको इतना पता है कि जिसको आरोही निकालने के लिए आ गया वो अब रोही क्योंकि आरोही का उल्टाई होता है बाद बढ़िया वेरी गुड माई डियर स्टूडेंट चलिए हेडिंग मना ये ट्रिक नमबर तीसरा तीक है ओके एकडम गणित मक्षन हो रहा है आज फिर से कह दीजिये यस्या नो है हेडिंग मना ये ट्रिक नमबर तीसरा गेस वोट कि क्या पढ़ाने वाले ट्रिक नम लगाई है कुछ ना कुछ तो मन में चल रहा हो कि सर ये पढ़ा होगे कि वो पढ़ा होगे हाँ अब देखो एक सवाल हम आपके स्क्रीन पे रखते हैं अच्छा सब लोग एक सवाल मैं पूछूंगा यस या नो में जबाब देना आप लोगों को LCM और HCF आता है लासा और क्या आता है क्या नहीं आता वो नहीं पता मुझे बस मैंने जितना पूछा वो बताईए क्या आप सभी को LCM और HCF आता है सबको आता है एक सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखेंगे ट्रिक नंबर तीश्रा हेडिंग बनाईए LCM and HCM मन में विचार भी चल रहा हो सरी सब तो बच्चा को भी आता ही क्या सिखा रहे है खली टाइम पास हो रहा है नहीं पहले एक बर देख तो लीजिए हमारा कॉंसेप्ट की हम कोश्चन कैसा देने वाले है सबाल है दो बटे तीन, तीन बटे चार और पाँच बटे छे का लासा गयात करें इसको लासा को इंगलिश में कहते है LCM और मॉसा को इंगलिश में कहते है HCM बात किलिए हुआ हुआ तो एक सबाल हमने आपके स्क्रीन के उपर रखा है मुझे नहीं आता कोई बात नहीं जिनको नहीं आता है सब लोग तेलीग्राम पे भी जुडेंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तेलीग्राम है नहीं तो टेलीग्राम चैनल जो हमारे YouTube चैनल का नाम है Dream Competitive Classes आप तेलीग्राम पे सर्च करके कि हमारे साथ जूड़िएगा फाइदा यह होगा कि जब भी लाइव आएंगे एक notification वहाँ पे डाल देते हैं ताकि आपको याद हो जाए कि अच्छा सर लाइव आने वाले हो सकता है YouTube का notification नहीं पहुंच पाए टाइम पे तो देखो जी सवाल है दो बटे तीन तीन बटे चा करिएगा अगर संख्याएं भिन के रूप में हो अगर संख्याएं बटा के रूप में हो अगर संख्याएं पी बटे क्यू के रूप में हो और आप से पूछे LCM हिंदी में कहिए कि आप से पूछे लसा तो एक ट्रिक याद करिएगा और वो ट्रिक है कि अंस का लसा बटे हर का मासर आज फ्रेक्शन का एकदम तावर तोड सॉल्यूशन देंगे माई डियर स्टूडेंट अंस का LCM बटे हर का LCM और याद रखिए कि अंस में कौन कौन है कहेंगे सर दो तीन पाँच है अंस में तो दो तीन पाँच का LCM होगा तीस सही बात की गलत बात कहेंगे सर बिल्कुल सही बात दो तीन पाँच का LCM देंगे ठीक है तो LCM हो गया तीस करके देख लिए दो तीन पाँच का लहसा तो होगा तीस और नीचे वाले यानि तीन चार छे का मासा याद करिए अगर आपने मुझसे जीरो लेवल से मासा पढ़ा होगा प्लेलिस्ट में इसकी वीडियो है LCM हCB बिना पेन पेपर उठा है तो याद रखेगा उसमें हमने बताये था कि प्यारे बच्चो किनही दो संख्याओं के बीच सुनो मेरी बात दो संख्याओं के बीच अगर अंतर एक हो जाए तो चाहे संख्याओं कितनी भी बड़ी क्यों ना प्रश्न हो उस संख्या का मासा एक होगा यानि तीन चार छे का मासा एक होगा और वैसे भी अगर किसी संख्या में कोई अभाज संख्या आ जाए और आप उसका मासा निकालने के लिए करें तो अभाजय संख्याओं का मासा एक होता है बात एकदम क्लियर समझ में आया ये आपका उत्तर हो गया 30 क्योंकि 30 बटे 1 को 30 कहेंगे जी अंस का LCM बटे हर का HCM ये आपका बहुत ही शांदार ट्रिक है कॉपी में नोट करिएगा जिन बच्चों को नहीं आता होगा ये ट्रिक नम्मर तीसरा है और इसी के साथ हम एक सवाल आपके स्क्रीन के उपर रख रहे है उमीद है कि हमसे पहले आप लोग उत्तर दे दें चलो भाई एक बटे दो दो बटे तीन तीन बटे चार और चार बटे पांच का LCM जल्दी बताओ क्या होगा उत्तर वन बाई टू टू बाई त्री त्री बाई फोर फोर बाई फाइब का LCM जी डिफ्रेंट एक हो अंतर डिफ्रेंट के के डिफ्रेंट बिट्मिन इच रखते हैं अगर अंतर एक होगा तो मासा एक होगा बात एकदम क्लियर समझ में आया कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल आ गया यहां देखो भाई इस प्रश्न की बात करें आप से पूछ रहा है लसीम हमने अभी अभी बोला कि अगर संख्याय भिन्न के रूप में हो और एलसीम ग्याद करना हो तो उपर वाले का लासा नीचे वाले का मासा तो एक दो तीन चार का एलसीम कितना होगा हमको तो लगता है सर बारा में काम हो जाएगा एक दो तीन चार का एलसीम होगा बारा अबटे दो तीन चार पांच का एचसियम मासा किनी दो सब में तो एक ही का इनी दो संख्याओं के बीच अंतर एक है तो मासा एक होगा यानि इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वह बारा होगा बारा बटे एक ना लिखकर सिर्व बारा भी लिखेंगे तो च्छा हो संडीप यादव ने उत्तर दिया है 24 जो बिलकुल सरासर गलत है भई आई बात समझ मे उनको लगाओगा कि 2, 3, 4 का LCM 24 होगा, नहीं 12 पी भी तो हो सकता है, 24 तक जाने की क्या हो सकता है, यहां तक क्लियर हो गया, अब जिनको LCM आ गया हो, ऐसे प्रश्णों का, अब वो HCM भी निकाल सकते हैं, तो यह जो ट्रिक नंबर 3 है, यहां पर आपको एक छोटा सा ओर ट् CF, इसको हम कहेंगे, माई डियर स्टूडेंट, मासा, कुछ प्रस्णम आपके स्क्रीन के उपर रखते हैं, जैसे एक सवाल हमने आपके स्क्रीन के उपर रखा, 2 बटे 3, 4 बटे 5, और 6 बटे 9, इनका आप निकाल दीजिए, मासा, जल्दी, कभी 3 भिन्न भी रहेगा, कहीं चार जगा भी रहेगा, तब लोग टेलीग्राम जरूर जॉइन करिएगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम जॉइन करने से फाइदा होगा, कि जो भी नोट्बुक बगेरा रहता है, वो हम टेलीग्राम पर भेजते रहते हैं, और सारी सुबधाएं आपको टेलीग्राम पर उपलब्द हैं, यहां तक क्लियर है, बिल्कुल एक दूसरे से बात ना करके आप अपने अगर लक्ष पे ध्यान देंगे, तो सफलता आपके कदम चुमेगी, अब बरना, समझ रहा हो ना, हाँ, तो ध्यान दो अपने लक्ष के उपर, देखो जी, अगर इस प्रस्ण की बात करें, इस प्रस्ण के सॉल्यूशन की बात करें, दो बटे तीन है, चार बटे पाँच है और छे बटे नो है, अगर संख्याएं भिन के रूप में दी हुई हो, बटा के रूप में दिया हुआ हो, और आपको चाहिए मासा, य अन्स का मासा कितना होगा भाई, दो चार छे का मासा, दो से चार में भी लग जाएगा और दो से छे में भी लग जाएगा, तो मासा सरजी 2 हो गया लासा की बात करें 3, 5, 9 का LCM होगा 45 सही बात की गलत बात कहेंगे बिलकुल सही बात यानि इस प्रश्ण का पूरा उत्तर हो जाएगा 2,45 क्या अब आप से बनेगा एक बार हमें कमेंट करके बताइए यगर संख्याएं भिन के रूप में गिवन हो तो ट्रिक नंबर 4 आपके स्क्रिन के उपर रख सकें तब लोग एक बार यसीनो में जबाब दीजे कि क्या अगर इस तरह के कोश्चन आपके एकजाम में पूछे जाए या फिर नॉर्मली सेट प्रेक्टिस में या कहीं भी अगर आप चले जाए और आपसे अगर ये कोश्च पूछे तो क्या आप बना पाएंगे सही सही उत्तर दे पाएंगे यसीनो में चलो सब लोग का सब लोग का आंसर आना चाहिए तब मैं आगे बढ़ूँगा जैसी बोलिए का तुरन ट्रिक नंबर 4 आपके स्क्रिन पर रख देंगे सब लोग क्या दीजिए ट्रिक नंबर 4 जिन बच्चों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो बिलकुल तुरन सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन और क्लासेस की जानकारी आपको मिलती रहे ठीक है अब देखिए एक जो सबसे परेशान करने वाला टॉपिक होता है फ्रेक्शन में एडिंग मनाईए ट्रिक नंबर चार और जैसे ही हम लिखेंगे ना आपके चेरे पर एक प्यारी सी इसमयल अरे हाँ सर इसी में तो दिक्कत होता था में इन रूप से क्योंकि हमने बोला है चार और पांच बहुत हेडिंग मनाईए ट्रिक नंबर ठीक है ट्रिक नंबर फूर जैसे ही हम स्क्रीन पर कोश्चन रखेंगे चेरे पर मुस्कान आ जाएगा और ट्रिक नंबर फूर और देखिए हम क्या बताने वाले ट्रिक नंबर फूर में आज का हेडिंग होगा ट्रिक नंबर फूर का प्रेशानी आई है, कुछ लोगों के तो मन में ये भी चल रहा है, ये होता क्या है लंगड़ा वाला पिन्न, हमने तो आज तक नाम भी नहीं सुना, कुछ लोगों ने सुना होगा तो तुरंत लग गया होगा कि नहीं, तब लोग बताईए, क्या इस प्रश्ण से, आप लंगड़ा वाला पिन्न, नाम सुना है, जरूर सुना होगा, नहीं सुना होगा, तो आज पूरी कसर एक नम छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, मोहिनी प्रजापती जी, सबको आरे है समझ में, हाँ, कुछ लोगों ने, नहीं नाम भी सुना होगा, देखे इसमें कोश्ण कैसे पूछता है यह लंगड़ा वाला भी, यह है अपने आप में चर्चित क्यों, कोश्ण ऐसे पूछेगा, वन बाई, वन प्लस, वन बाई, तू, वन प्लस, तू बाई, अभी तो सिर्फ प्लस ही दिया है, माइनस भी देंगे, इंटू भी देंगे, डिवाइड भी देंगे मतलब अभी तो कुछ भी नहीं है, तो बेसिक दिया है, इसका मान सब लोग बताईए कितना होगा, जल्दी बताईए, इस टाइप के कोश्चन आपके एक्जाम में भी पूछे जाते हैं, और यह सिंप्लिफिकेशन का एक बेस्टेरिया माना जाता है, फ्रेक्शन का, तो गगन दीप मकर, जी बिलकुल आ रहा है समझ में, तहिए सर अभी तो कुछ बताया भी नहीं आपने, देखो जी, इसको कहते हैं, अगर नॉर्मली आम तोर पर एकदम हिंदी भासा में बोला जाए, तो यह एक टॉपिक है, जो फ्रेक्शन के अंदर आता है, लंगड़ा व नॉर्मल कोशन से सुरुआती है, तो याद रखिएगा, कि अगर कहीं पर, अच्छा एक चीज़ मुझे बताओ, पहला ओप्शन है, दो पुर्नांग दो बटे तीन, और दूसरा ओप्शन है, टू प्लस टू बाई थ्री, तब लोग बताईए तो कि दोनों में से बढ़ा कौन है, पहला की दूसरा, दस सकेंड का समय, तब हम समझा पाएंगे और सिखा पाएंगे, एक है दो पुर्नांग दो बटे तीन है, और एक है टू प्लस टू बाई थ्री, इसमें से कौन सा बढ़ा है, अगर पहला बढ़ा है तो आपसन एक लिखे, दूसरा बढ़ा है त पहला की दूसरा, कितना है यह नहीं पूछा है आपने, जल्दी बताओ, देखिए जी कुछ लोग कह रहें, सर पहला बढ़ा है, कुछ लोग कह रहें, दूसरा बढ़ा है, लेकिन कुछ लोगों नहीं कहा है, किसर, दोनों, सेम है, दोनों बराबर है, अरे भाहिया, सौल्व तो करिए, दो पुर्णांग 2बटे 3 को, 3 दोनी, 6 दो, 8 बटे 3, और अगर इसको भी सौल्व करिएगा, तो वही रूल है, लिजेे, बटा-8 आटाईएगा, तो तीन तो देखने का नजरिया अलग अलग है यहां पे प्लस छुपा हुआ रहता है यानि कहीं पर एक पुर्णांग दो बटे तीन रहे या कहीं वन प्लस तू बाई थ्री रहे कहीं पर पांच पुर्णांग पांच पुर्णांग चार बटे पांच रहे या कहीं पर पांच प्लस चारबटे पर कहेंगे सब सर दोनों सेम हैं पलस कहीं लगा भी सकते हैं नहीं भी लगा सकते हैं मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा अगर ऐसी बात है तो लंगडा बाला भिन बनेगा भाई साथ पीछे से तुनो आपने आज तक किन से किन से पढ़ा मुझे नहीं पता लेक को इसके उपर जीबन में कभी भी समस्या नहीं हो लेकिन जब मैं पढ़ा दू तो जाके प्रैक्टिस भी कर लिजेगा घर पे आदा गंटा में ठीक हैं सुनो मेरी बात अगर इसकी वैल्यू चाहिए इसका मान चाहिए तो सबसे पहले पीछे से गुना पीछे से स्वल अगर यह दोनों सेम हैं वो अलग बात है कि अलग तरीके से पॉजिटिव तरीके से लिखा गया तो हमको लगता है कि कुछ हिचकिचा हट सी हो रही पर ऐसा कुछ नहीं है तो हम चलेंगे पीछे से अब पीछे में सबसे बड़ा फ्रैक्शन हमें क्या दिख रहा है यही द देखो भई 1 by 5 by 3 यहां हुआ न तो 5 बटे 3 हुआ तो क्या यह 3 उठकर उपर नहीं जाएगा कहेंगे सर क्यों नहीं जाएगा बिलकुल उपर जाएगा ठीक है तो यह जो है यह आपका 5 1 by 5 by 3 हुआ तो 3 को आप कर दीजे उपर ठीक है अब 5 हो जाएगा नीचे आई बात स इसको सॉल्व करेंगे क्योंकि जो नीचे से सॉल्व करेंगे तो 1 by 5 एकम 5 तिन 8 बटे 5 यह 5 उपर चला जाएगा तो इस प्रश्न का उत्तर होगा 5 बटे 8 क्या किनी ने उत्तर दिया बहुत बढ़ी है बहुत सारे स्टूडेंट उत्तर दे रहे जी ठीक है आगे से नहीं बनता है जी पीछे से बनता है लंगड़ा वाला बिन रूल है रूल इस रूल ठीक है अब कोई बच्चा कहेगा सर बारत का संबिधान ही क्यों माना जाता है तो यह कोई बात होगा भई सब लोग कहिए सर उत्तर होगा पाच बच एक कोश्चन और दे बना दीजेगा सब लोग हाँ कहिए तो तुरंत स्क्रेन पर रखते हैं पाच कोश्चन दे दिये ना पूरा माइंड एगदम तितर बितर हो जाएगा दुबारा नहीं छोटेगा बस याद रखिएगा पीछ इतना काफी है अभी सीखने के लिए ऐसे तो बहुत बड़ा कोश्चन आता है लेकिन बड़ा वही करेगा जो जो चोटा करने की छमता रखता हो जल्दी बताओ बहुत बहुत बहतरी टॉपिक बहुत चांदार टॉपिक हम लेकर आएं आज आपके लिए जी नितिश राज का कहना है कि इन्हें पूरी तरह से आथ समझ में आ गया बहुत बड़िया आप लोग इस बुक को जरूर मंगाईएगा ट्रिकी मैथ ब्रह्मास्तर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और ये रिजनिंग की बहुती शानदार बुक है मार्केट मे इस बुक को पढ़μεने हमने खुद लिखा है अपने आतो सारी किताबे हम खुद लिखते हैं तेक है काफी अच्छा लोगों का से राप काफी अच्छी कितावे लिखती हो ये दोनों बुक के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और हमारा एप्लिकेशन जरूर इंस trending trending बैचे और फीस कितनी भाई जितना आप एक महिना offline में दोगे न यहां एक साल पड़ोगे ठीक है चलिए कुछ लोग उत्तर दे रहे हम करते हैं इसका solution पहले कौन सा area पकड़ना है पहले ये वला area क्या करेंगे solve करके 5 दूनी 10 दू 13 बटे 5 तो हमने इसको solve किया तो भाई आया 13 बटे 5 तो 5 कहां जाएगा उपर क्योंकि बटा के उपर बटा और फिर बटा तो 3 तो possible नहीं है तो नीचे बटा उपर चला जाता है तो यह आपका ऐसे हो जाएगा दो बटे 1 प्लस अब यह जब 5 उपर जाएगा तो 5 दूनी 10 बटे 13 होगा ठीक है 5 दूनी 10 बटे 13 आप इस area को cover करें 13 एकम 13 दस 23 यानि 2 बटे 13 एकम 13 दस 23 बटे 13 तेरा कहां चला जाएगा उपर तो 2 गुने 13 बटे 23 यानि आपका हो जाएगा 13 दूनी 26 बटे 23 या किसी student का इतना उत्तर आया है क्या बात है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत सुंदर आती सुंदर आप उत्तर कर रहे हैं जी ये बुक बहुत ट्रेंडिंग है बहुत हजारो हजार सैकडों की बात नहीं करेंगे क्योंकि सस्ती बुक है न दोसों में इसका एक और भरजन हम बन बा रहे हैं सॉल्यूशन थोड़ी मोटी हो जाएगी और एडवांस के कुछ चैप्टर्स एड़ हो जाएगे इसमें सेम बुक रहेगा थोड़ी महगी भी हो जाएगी अभी दोसों का है लगबग एक मेने के बाद यह आ जाएगा 300 कुछ रूपीज का ठीक है मोटी हो जाएगी इसका डबल हो जाएगा आई बात समझ में कहेंगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा सर 26 वटे तेज एक और सवाल उसके बाद हम समझ जाएगे कि आप लोग बहुत समझदार होते अभी प्लस बाला ही हमने सिर्फ दिया है माइनस बाले में उल्जन थोड़ी जादा हो जाएगी उसको नेक्स टाइम कभी पढ़ाएंगे अच्छे से उल्जन मेरे लिए नहीं होगी आपके लिए होगी हमारा तो भाई खत्रों से खेलना कामी है रोज का इस एक विडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है बुख की जैसे लिंक पर क्लिक करोगे न आप फ्लिप काट पर चले जाओगे वारना हमारे अप्लिकेशन के अंदर भी हमने एक special बुक सेक्शन बना रखा है उस बुक सेक्शन में जाओगे तो आपको हमारी जितनी भी कि इतावे जो हम लिखते हैं जो Flipkart और Amazon के उपर available है उसका लिंक को हाँ पर मिल जाएगा ठीक है भाई ये ट्रिक बता रहा हूं मैं ये बेसिक थोड़ी है ये देखो पहले इसको solve करेंगे इसको solve करने से क्या आएगा पहले question आप लोग लिख लो किस बर मैं मिटा मिटा कर करने वाला हूं 8 एकम 8 और 6, 14 बटे 8, देखो जी, इसको हमने solve किया, तो आया 14 बटे 8, तो ये 8 एकम 8 और 6, 14 बटे 8, आप चाहो तो 7 बटे 4 भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, देखें, चाहो तो 7 बटे 4, लेकिन चलो, अभी basic सीख रहें अच्छे से, तो ये 8 चला गया उपर, तो ये हो गया 5 by 2 plus 3 by 1 plus, ये 8 उपर जलाएगा, तो 8 बचे 40 बटे 14, आई बात समझे में, अब इस एरिया को कभर करिए, 14 एकम 14, 5 by 2 plus 3 by, 14 एकम 14 और 40, 54 बटे 14, तो 14 तहां चला जाएगा, उपर, तो ये उपर हो गया 14, फिर हो गया 5 by 54 दूनी 108, इन दोनों को गुना करेंगे तो 54 दूनी 108 और उदार 28 था, बी आलिस था, 14 तिया 42 और 54 दूनी 108, बी आलिस और 8 हो गया 150, बटे 54, अब ये बटा में 54 है उपर हो जाएगा, 54 गोने 5 कर दीजिए, बटे 1,500, देखो चाहो तो काट सकते हैं, 30 बार में 30 पचे 1,500, फिर आप काट सकते हो, 3 दहें के 30, अठ चाहरती है 54, नहीं तो 6 से कर दो, 6 35, 6 नमा 54, 9 बटे 5, क्या किसी स्टूडेंट का आया है ये उत्तर, हाँ विक्की शेखर बाबू का उत्तर है, 9 बटे 5, और तो मुझे किसी स्टूडेंट का भी तक नहीं दिखा है, ठीक है, चलिए, तो अब थोड़ा देखो, थोड़ा कि ये रहेगा, कि कम से कम, कम से कम, ठीक है, आप 15 questions को, ठीक है, कम से कम आप 15 questions को, आप कहीं से निकाल कर, कौपी में नोट करके, और आप खुद से प्रेक्टिस करेंगे इस टॉपिक के उपर, लंगडा वाला भिन्ने के उपर, सब लोग प्रॉमिस करिए कि सर हम करेंगे, जल्दी, तब लोग प्रॉमिस करिए कि सर हम बिलकुल करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा confusion बला topic है, मैंने एक structure तयार कर दिया है, आपके लिए, बेस तयार कर दिया है, अब आजाईए trick नंबर 5, जो सबसे ज़्यादा important है, क्योंकि जब आप math बनाने बैठिये गाना, तो भि बताने वाले हैं, जिससे आपके समय की बहुत बज़त होगी, तो आप heading बना ये trick number 5, लंगड़ा वाले भिन के उपर आप लोग practice करिएगा, trick number 5, और ये final trick है, आज के session का, उमीद है कि ये trick सीखकर आप एकदम मन प्रशन हो जाएगा, देखिए शुरू में जब हम question लिखे तो थोड़ा सा चेहरे पर मुस्कान कम जाएगा, ये भी कोई trick है, ठीक है, लेकिन दो मिनट के बाद के हारे बाई, ये ही तो main चीज है सर, सवाल देखो, कैसा रहेगा, दो पुर्नांक, दो बटे तीन, तीन पुर्नांक, दो बटे पाँच, पाँच पुर्नांक, छे बट पाँच पुर्नांक, एक बटे तीन, इसका माद, जरा बनाईए तो हमें, दस मिनट कम से कम इस trick पर चलेंगे, तो कि असली main concept तो यहाँ पर है, इसलिए मैंने इसको सबसे last में रखा, ठीक है, काईए सर, ये तो भिन का जोड़ घटाव है, बच्चा बच्चा बना देगा अरे भाई हमें भी पता है कितना बच्चा बच्चा बना देगा, पहले बनाईए तो सही, फिर जो हम इसके उपर trick देंगे, उसके बाद करिए, बनाईए दातों तले चने चवा देंगे इस trick को सीखने के बाद आप, ठीक है चलिए, आप लोग सबसे पहले क्या कर रहे हैं, हमें जरा बताईए तो कमेंट करके आप लोग इस question को deal करने के लिए सबसे पहले क्या कर रहे हैं, यह क्या करेंगे, पुर्णान तोड़ रहे हैं सबसे पहले क्या कर रहे हैं, पहले पुर्णान के जो आगे दिख रहा है, उसको जोड़ दीजे, क्योंकि सबसे प्लस में है दो, तीन, पाँच, पाँच, भाई हो गया यहाँ पे दस, सब जगा पलस ही है तो अपने मन से पलस ले लिए, कोई दिक्कत नहीं हुआ यहाँ बचा दो बटे तीन, यहाँ दो बटे पाँच और यहाँ एक बटे तीन, तीन, पाँच, तीन का LCM होता है पंदरा देखो आगे वाला को जोड़ दिये, दो, तीन, पाँच, पाँच, तीन, आट, दो, दर्स, ठीक है? उसके बाद दो बटे तीन, दो बटे पाँच और एक बटे तीन पाँच और एक बटे तीन पाँच तीन पानदरा 3, 5, 3 का LCM 15, कई बार में, 3, 5, 15 कहेंगे सर, 5 बार में 5 से उपर गुना करेंगे 5 दुनीजा, 5, 3, 15 तीन बार में 3 से उपर गुना करेंगे 3 दुनीजा, 3, 5, 15, 5 बार में 5 एकम 5, तो आपका उत्तर आया 10 पलस, 10, 6, 16, 16, 16, 15, 15, कहिए सर इस से अच्छा तो जोड ले, हमाई तो दीजे, ट्रिक बाताएंगे आपको, 10 पलस, क्या 21 बाटे 15 को एक पुर्णांक 6 बाटे 15 लिख सकते हैं, 15 एकम 15, 6, ये फिर यहां जोड़, 11 पुर्णांक 6 बाटे 15, क्या आपके प्रश्न का ये उत्तर है, क्या आपके प्रश्न का ये उत्तर है, ये सियनों में जबाब दीजिए, 15 दाएं के डेड़ सो, 165, 171 बाटे 15, इतना भी नहीं, डाइरेक्ट पुर्णांक में उत्तर, बताइए सही, सही सीखे, कुछ अच्छा सीखे, कुछ नया सीखा आपने, हाँ या नामे जबाब दीजिए, 11 पुर्णांक 6 बटे 15, क्या इस प्रश्न का है उत्तर, कुछ लोग 57 बटे 4 कर रहे हैं, जो, अच्छा ये कड जाएगा, हाँ, कड जाएगा, और अच्छी बात है भाई, आप ऐसे भी कर सकते हो, तीन दुनी छे, तीन पच्छे पंदरा, 11 पुर्णांक 2 बटे 5, आप इसको 11 पच्छे पच्छ मंदू संतामन बटे 5 भी कह सकते हैं, कोई डाउट नहीं है बिलकुल, अभी तो असली पिटारा खुलना भागी है इसके उपर, ये तो बेसिक था, तिखें, कईये हाँ या फिर आगे बढ़ते हैं, चलो, पांच मिनट में रौन देंगे आपके मन को, ठीक है, एकदम असली मज़ा आप सिखो, दो पुर्णांक 3 बटे 5, कहिए गलगता है सर इसी फेक रहे, अरे नहीं, देखो तो सही, दो पुर्णांक 3 बटे 5, चार पुर्णांक 5 बटे 6, माइन पुर्णांक 2 बटे 3, माइनस, 3 पुर्णांक 3 बटे 5, दो पुर्णांक 3 बटे 4, माइनस, 6 पुर्णांक 5 बटे 6, बनाए, कहिए सर बक्स दीजिये नहीं बनेगा, माथा दरद मत करिए हमारा, ठीक है, आईसी अभी वेकेंसी तनी देर से आ रही है, और उपर से आप परि देख लो, जब लगे की नहीं बने तो बता देना हमें, जब लगे की नहीं बने तो हमें याद कर लेना, और एक बार प्यार से पुकार लेना, एकदम ट्रिक से उत्तर समझा देंगे एक कभी ने कहा है, एक शायर ने कहा है कि ना ठके हैं अभी पैर, देको इतना देर से परा रहे हैं तो ठकावट तो आएगी तो शायर हमारे लिए भी कहा गए वो कि भाई ना ठके हैं अभी पैर, ना हमने हिम्मत हारी है और होसला है जीवन में बहुत कुछ कर गुजरने का, इसलिए आज तक अभी भी हमारा सफर जारी है ठीक है, नहीं बनेगा, यही तो सुनना चाह रहे थे, काईएगा कौन इतना लंबा चोड़ा दिमाग लगाता है, आप लगाईए हम न लगाएंगे, हम लगाते हैं भाई, देखो जी जो आगे वाला है जोड दो, तर दू और चार हो गया छे, छे पांच एगारा, अई माइ एंगे सेर, दो और चार जोड़े तो छे, छे में पांच जोड़े तो 11, 11 में 3 गट गया आट, फिर 2 गो जोड़े, 10, तर दस में 4 पहर घट गया, तो आएगा भाई, पिर प्र गड़ा आ गए, तो और चार छे, छे पांच एग्यारा, एग्यारा में से 3 गया 4, आट, 7, 10, दस में फिर छे चला गया, तो दस में छे चला गया, आया चार, ठीक है, तो हमने इस लाइन को मिटाया लिखा चार, अभी पलस लिखें, कोई जरूरी नहीं क्योंकि माइनस वाला भी stand up कर रहा है, अब देखो, कुछ लोग तो पुरनांग तोड़े होंगे, फिर जोड़े हो क्या है, काट दीजिए, यहां पर तीन बटे पांच पलस में है, इसको कहे लेकर आये हैं, तीन बटे पांच माइनस में, प्तम कीजिए कहानी, और कौन बचा, और कौन बचा, यह दुनू डर गया, कहीं इसको लगा, कहीं हमको भी काट छाट के बरावर ने कर दे, गोसा आ को बोले तुम आजाओ, यह आ गया, एकदम डरा हुआ सामासा, इसर हमको ने काटिएगा, बले तुमको ने काटिएगा, यह भी आ गया, डरा हुआ सामासा, यह भी बोला हमको ने काटिएगा, चार पलस, लसीम हो गया बारा, तो तीन चक बारा, चार बार में चार दुनिय भाई इतना लंबा चोड़ा काहे लेकर गई तुम्हारों ही 361 बटे सा इधर देखो एक बार आप लोग हमारे साथ अप्लिकेशन पर जुड़ी है आपका स्वागत करते हैं वहाँ पर ऐसा ऐसा कॉंसेप्ट और ऐसा ऐसा ट्रिक देंगे ना अप्लिकेशन पर आप सोचिए जब यूट्यूब पर इतना भरमार है ट्रिक का तो अप्लिकेशन पर क्या करेंगे संजीबनी बैच लीजिए जल्दबाजी में अगर एक्जाम है तो मैथ रिजनिंग को जिरो टू हिरो लेवल तक पढ़ना है संघर्स बैच लीजिए ये दोनों में से कोई एक बैच जरूर लीजिए मैं आपको रिकमेंड करो क्या फीस लगेगा उतने के तो आजकल गोल सब्सक्राइब से नहीं आएंगे महीने में 400-500 का बैच रेगा वो भी पूरे एक्सा महीने में कितना पढ़ा 50 रुपे महीने में 50 रुपे आजकल के तो बच्चे एक बार में 50 के गोल गप्पा तो हमारा बहाना है वह आप लोग क्या करते हो आप कोई पता है अब अस्क्र में या इस तरह के कोश्चन को ऐसे करेंगे सौल एक दम तासनाथ कर देंगे जब प्लस माइनस प्लस माइनस कट रहा है तो क्यों उसको रख के अचार डालना है हां खतम करिए कहानी को ओके तो हमने बोला था कि यह जो लास्ट टॉपिक है पुर्नांक वाला उसको जड़ा बढ़ियां से सिखाएंगे यही तो सबसे बढ़ी सब्सक्राइब भाई इसी चीज़ के लिए तो आप लोग आये हो काटने छाटने के लिए ही तो आये हैं हम लोग नहीं हाँ इसको पाकिस्तानी समझ के करतो फिर कटेगा यह ओके चलो तो आज का सेशन यही तक रखते है समझ लो कि ये हर एक पाकिस्तानी का गर्दन है एकदम काट देना है ठीक है रियली मैं नहीं बस पढ़ लो अच्छे से तो गणित माने तो मक्खन ठीक है तो आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं उमीद है कि अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्र पर जाएए और हमारी टीम से बात करिए ठीक है हम अपना ओफिशिल नंबर दे देते हैं आप सभी को ठीक है अभी तक हमने दिया नहीं 6200-733-3858-7520-318714 यह हमारा ओफिशिल नंबर है अगर आप सारा दिन काम बात करें तो हमारी टीम से बात हो देगा अगर आप इवनि आपकी सेवा में हाजीर जाते हैं कभी कवार वैसे तो हमारी टीम पूरा एटन करती है अप्लिकेशन यही नंबर है 6200-733-3858-7520-318714 अगर आपको कोई बैच लेना हो तो यही हमारा फोन पे और गूगल पे नंबर है आप यहाँ पे पे पेमेंट कर सकते हैं निश्चिन के पास खुद का फोन पे गूगल पे पे टीम नहीं है तो साइवर कैफे से या कोई शॉप से या किसी फ्रेंड से पेमेंट कराके आप जो बैच की प्राइज आपको दिख रहता है तो पेमेंट करके या तो इस पे या तो इस पे स्क्रेंशॉट दे दीजिएगा एक वेर बाए गुड़नाइट सुईट ड्रीम मिलते हैं कल हम लोगे एक अच्छे साइसन के साथ